नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं building materials and concrete technology से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में। दोस्तों अगर आपने अभी तक अनअकैडमी ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो अनअकैडमी ऐप आप इंस्टॉल कर लीजिए, जिससे कि आप अनअकैडमी के ऊपर जो अमेजिंग Special Classes होती हैं हमारी वो भी आप अटेंड कर पाएं, और साथ ही साथ में अनअकैडमी Subscription पर अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो वो भी आप अटेंड कर पाएं। इसके लिए आपको सबसे पहले अनअकैडमी की ऐप के ऊपर अपना गोल सेलेक्ट करना होगा कि आप किस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं। गोल सेलेक्ट करने के बाद आपको वहां पर गेट Subscription पे क्लिक करना है, ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है कितने ड्यूरेशन के लिए आपको Subscription चाहिए, और फिर आप यूज कर सकते हैं कोड SANDEEP11, जिससे आपको 10% इंस्टेंट ऑफ मिलेगा, और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलता है अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर थ्रू आउट द कैटेगरी आप किसी भी Educator की कोई भी क्लास देख सकते हैं। दोस्तों एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अंदर अभी जो है junior executive air traffic control के अंदर जो वैकेंसी आई हुई है उससे रिलेटेड एक स्पेसिफिक बैच या स्पेसिफिक कैटेगरी के अंदर सेशन जो हैं वो शुरू होने वाले हैं ट्वेंटी सेकेंड से, मतलब आज से शुरू हुए हैं, तो आप उसमें पढ़ सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। उसके लिए भी आपको सबसे पहले कैटेगरीज के अंदर देख लेना है कि आप एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया इस कैटेगरी के अंदर आप जा रहे हैं और वहां पे जाके आप एनरोल कर सकते हैं। गेट Subscription पे क्लिक करना है, ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है और SANDEEP11 आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा SSC JE state AE category के अंदर जो Subscription चल रहे हैं तो उसके अंदर डीडीए के लिए बैचेस जो हैं वो भी अवेलेबल हैं, या फिर आप यूं कहिए कि, अ, civil engineering से स्पेसिफिक अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो वहां पे सेशंस आपको मिल जाएंगे इस कैटेगरी के अंदर। आपको सिर्फ कोर्सेज के अंदर एनरोल करना होता है। और ट्वेंटी फिफ्थ को आपको डी ट्रिपल एस बी का टेस्ट जो है वो भी अनअकैडमी के ऊपर मिल जाएगा। अनअकैडमी की वीडियोस में आपको कोई भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट अगर दिखाई देता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाके आप उसे रिपोर्ट कर सकते हैं। आरसीसी हम पढ़ चुके हैं, स्टील डिजाइन हम पढ़ चुके हैं, इनसे रिलेटेड मतलब क्वेश्चंस कर चुके हैं, प्रैक्टिस सेशंस जो है हमारे 20 और 21 को। आज बात कर रहे हैं building materials and concrete technology की, और कल एफएम परसों स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स हम पढ़ेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपको रीड करने हैं और फिर उसके बाद आप आंसर बता सकते हैं। सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का करेक्ट आंसर क्या होगा? फर्स्ट का डी।
देखिए आपसे इसमें पूछा है क्वेश्चन नंबर वन के अंदर आपसे पूछा है कि which of the following statements is not correct, सही नहीं कहा है, कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है ये आपसे पूछा है। फर्स्ट स्टेटमेंट कह रहा है highly reactive pozzolana enhance the early strength, यहीं पर गलत हो गया। पोजोलाना जो है वो ऐसे मटेरियल होते हैं, सिलिशियस मटेरियल होते हैं जो कि क्या करते हैं, जो सीमेंट है उसके अंदर स्ट्रेंथ को डेवलप करवाएंगे, लेकिन लेटर स्टेज में, कुछ स्टेज बाद जाके, इनिशियली वो स्ट्रेंथ जो है उसमें कंट्रीब्यूशन नहीं कर पाते हैं। वो खुद में उनमें सीमेंटियस प्रॉपर्टी नहीं होती है, लेकिन सीमेंट के अंदर वो मिलकर फिर उसके बाद वहां पर लाइम के साथ मिक्स होके या फिर कैल्शियम ऑक्साइड के साथ मिल मिलके वो एक आप ऐसे कह सकते हैं सीमेंटियस जेल फॉर्म कर देता है, जो कि बाद में लेटर स्टेज के अंदर स्ट्रेंथ जो है उसको इंक्रीज करता है। तो इनिशियल स्टेज में स्ट्रेंथ जो है वो इंक्रीज नहीं होती है। तो पहला स्टेटमेंट ये आपका यहां पर गलत हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन, पोजोलाना की बेसिक सी चीज जो है, बेसिक प्रॉपर्टी, वही यहां पर फर्स्ट गलत लिखी हुई है। Hydration of which of the following compounds is responsible for the increase in strength of hydration, कौन से कंपाउंड का? आपको पता है कि अगर लेटर स्टेजेस में आपको स्ट्रेंथ चाहिए तो लेटर स्टेजेस के लिए कौन सा रिस्पॉन्सिबल होता है? डाइकैल्शियम सिलिकेट जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। Next question, the creep strain, जो क्रीप आता है सीमेंट के अंदर वो मैक्सिमम कितने टाइम में आ जाता है, उसकी अगर हम बात करें तो वो कितने ड्यूरेशन के अंदर आ जाता है? ऑप्शन सी है यहां पर five years. Option C correct answer होगा फाइव इयर्स। ऑप्शन सी ही करेक्ट आंसर होगा। जो सीमेंट के अंदर क्रीप आता है वो लगभग पांच साल के अंदर आ जाता है। Next question, expensive cement is used in repair work for opened up joints because expensive cement expands by hardening. क्या ये बात सही है या गलत है? एक्सपेंड करने वाली या एक्सपेंसिव जो सीमेंट होती है, वॉल्यूम इंक्रीज होने वाली, वो यूज की जाती है जो भी जॉइंट्स है उनको फिलअप करने के लिए। क्यों? क्योंकि बाद में वो सीमेंट स्वेल हो जाती है तो जॉइंट्स को प्रॉपरली वो ब्लॉक कर देती है। तो दोनों बातें सही भी है और एक्सप्लेन भी कर रही है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा। Next question, which of the following conditions are recommended for using sulphate resisting cement? Sulphate resisting cement के लिए कौन सी कंडीशंस रिकमेंड की जाती हैं? सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट के लिए अगर हम बात करें देखिए पहला statement, concrete to be used in foundation and basement where soil is not infested with sulphates. Sulphates अगर प्रेजेंट ही नहीं है तो सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट का क्या काम है, तो पहला तो वैसे ही हट जाएगा। Concrete used for fabrication of pipes which are likely to be buried in marshy region के अंदर या सल्फेट बियरिंग सॉइल्स अगर हैं तब आप सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट यूज करेंगे, simple logical. Concrete to be used in the construction of, यहां पर कुछ टाइपिंग एरर होगा, सीवेज ट्रीटमेंट वर्क होना चाहिए। फराज कुछ नहीं है, ये टीम से बात करनी पड़ेगी, वो भी पोहे खा के काम कर रहे हैं आजकल, ऐसा लग रहा है। Concrete to be used in construction of sewage treatment works, correct answer क्या होगा इनमें से बताइए। ये भी इंक्लूड कर सकते हैं, तो हमारे पास सेकंड और थर्ड यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option A will be the right answer, option A will be the right answer. Next question, which one of the following cements is a deliquescent? मतलब वाटर की तरह फॉर्म हो सकती है, लिक्विड की फॉर्म में फ्लो कर सकती है। टेंडेंसी टू बिकम लिक्विड वाली कंडीशन क्या होती है? Which of the following cement is a deliquescent? Calcium chloride cement जो है that has a tendency to become liquid. Which compound of cement is responsible for strength of cement? Strength of cement के लिए कौन सा कंपाउंड रिस्पॉन्सिबल है? स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट के लिए कौन सा कंपाउंड रिस्पॉन्सिबल है? सिलिका इंपार्ट स्ट्रेंथ, अगर एक्सेस में हो जाएगा तो उसका सेटिंग टाइम भी बढ़ा देगा। सिलिका जो है वो इंपार्ट करता है strength. Option B is the correct answer.
यूपीपीसीएल का एग्जाम था, ओके वेरी गुड दोस्त। सिलिका 3 टू 4% कहां से आ गए दोस्त? 17 टू 25%। लाइम, सिलिका, एल्यूमिना, एल्यूमिना 3 टू 8% ये इस रेंज के अंदर है। मेजर कंपाउंड जो सीमेंट के हैं वो है लाइम, सिलिका, एल्यूमिना। बहुत बढ़िया दोस्त। Next, soundness test of cement is carried out to determine its soundness test जो हम करते हैं वो फ्री लाइम कंटेंट पता करने के लिए करते हैं। थोड़ा सा फास्ट रखते हैं क्योंकि देखिए बिल्डिंग मटेरियल है, क्वेश्चन पढ़ेंगे आंसर आ जाएंगे। तो ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो भी आते हैं, अगर चाहे आप बात कर लीजिए जैसे ये क्वेश्चन है इंजीनियरिंग सर्विसेज में आया हुआ है, तो ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं और थोड़े से टिपिकल क्वेश्चंस जो हैं वो भी आते हैं। अगर मैं building materials concrete technology की मैं बात करूं तो इतना ज्यादा लेवल का डिफरेंस नहीं आएगा, थोड़ा बहुत ऐसे क्वेश्चन जरूर हो सकते हैं जैसे हमने स्टार्टिंग में देखे ना कि असर्शन रीजनिंग से रिलेटेड हो सकता है जहां पे थोड़ा सोचना पड़े, स्टेटमेंट 1 2 3 इनमें से कौन कौन सा सही है, तो ऐसे क्वेश्चंस आजकल जेई एग्जाम में भी आने लग गए और पहले ईएससी के अंदर भी आए हुए हैं। तो लगभग लगभग आप ये कह सकते हैं कि लेवल जो है वो आपको सिमिलर सिमिलर देखने को मिल सकता है इन सब्जेक्ट्स की अगर हम बात करें तो। अब बिल्डिंग मटेरियल को हमने अलग अलग तरीके से पढ़ा हुआ है, अब आज तो हम यहाँ पे रिवाइज ही कर रहे हैं। इस सेशन के बाद ना एक आप सेशन जाना civil 101 के ऊपर जाना, फिर उसके बाद वीडियोस के अंदर जाना और वीडियोस में जाके थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने पर आपको एक सेशन मिलेगा जिसमें most important questions of building materials ऐसे करके एक सेशन है, या फिर आप बिल्डिंग मटेरियल की मैराथन सेशन पर चले जाना। तो उस सेशन के अंदर हर टॉपिक से रिलेटेड हमने क्वेश्चंस किए थे वहां पे, मतलब ऐसे ऐसे क्वेश्चंस की कौन से टॉपिक से, जैसे ये है अगर साउंडनेस टेस्ट है तो साउंडनेस टेस्ट से रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, एपरेटस के बारे में पूछ सकता है, इसके डायमेंशन के बारे में पूछ सकता है, या फिर इसकी लिमिट जो है वो कितनी होती है इसके बारे में पूछ सकता है, कितना अमाउंट ऑफ वाटर यूज करते हैं 0.78 पी। तो ऐसे हमने हर हर चीज से क्वेश्चन निकाल निकाल के उस सेशन के अंदर डिस्कस किए थे। तो इस सेशन के बाद जब भी आपको टाइम मिले तो आप वो सेशन जरूर देखिएगा। तो soundness test of cement is carried out to determine its free lime content, जो उसको एक्सपेंड करवाएगा। जिप्सम हमारा favourite, gypsum is added into the raw material during the manufacturing of cement so that the final product exhibits. Final product जो है उसके अंदर क्या हो जाए, हम उसका सेटिंग टाइम बढ़ा दें या फिर उसका रिटार्ड कर दें, उस प्रोसेस को हम क्या कर दें, रिटार्ड कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The initial setting time of cement depends on its, initial setting time किसके ऊपर डिपेंड करता है? Initial setting time tri calcium aluminate के ऊपर डिपेंड करता है। तो दो चीजें होती हैं, एक होता है स्ट्रेंथ और एक होता है सेटिंग हम ऐसे बोलते हैं ना कि इनिशियल स्ट्रेंथ आई या नहीं आई उसके अंदर, या फिर उसका सेट आया उसके अंदर या नहीं आया। तो दोनों टर्म्स जो है हम कई बार इन दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं कि सेटिंग का मतलब क्या है और स्ट्रेंथ का मतलब क्या है। तो जब हम बोलते हैं इनिशियल सेटिंग टाइम, तब हम एक डेफिनेशन बोलते हैं, तो सारे आंसर जो है वो बेसिक डेफिनेशन में ही मिलते हैं हमें। Initial setting time is that time when cement starts to lose its plasticity. Final setting time is that time when cement, cement completely loses its plasticity. तो प्लास्टिसिटी लूज करने का मतलब जब वो स्टिफ होने लग जाए, वो डिफॉर्मेशन को रेजिस्ट करने लग जाए, आप उसे जो शेप देना चाहते हैं उस शेप में ना आए, उसको रेजिस्ट करना शुरू कर दे, तो जैसे जैसे वो स्टिफ होनी शुरू हो जाती है तो हम ये बोल देते हैं कि वो सेट होना शुरू हो गई। तो क्या अगर कोई चीज स्टिफ हो गई तो क्या उसके अंदर स्ट्रेंथ भी आ गई क्या? ये जरूरी है क्या? ऐसा जरूरी नहीं है, इसीलिए ये दोनों चीजें अलग-अलग है। स्ट्रेंथ को हम ऐसे बोल रहे हैं कि उसकी कितनी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, कितनी टेंसाइल स्ट्रेंथ ये उसके अंदर डेवलप हो रही है, मतलब कितना लोड लगाया जाए तो उससे कितना रेजिस्ट कर रहा है वो। तो ये तो हो गया कि स्ट्रेंथ से रिलेटेड। सेटिंग का मतलब कि डिफॉर्मेशन से रिलेटेड उसकी फर्मनेस या उसकी स्टिफनेस की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। Next, fineness of cement is measured in the terms of, fineness जो हम बताते हैं वो हम बताते हैं किसकी टर्म्स में? एस एस ए की टर्म्स में, स्पेसिफिक सरफेस एरिया, जो कि क्या बताता है कि कितना एरिया पर यूनिट मास है। Option C will be the correct answer. Next question, in fineness test of rapid hardening Portland cement the residue on sieve number 9 should not be more than. कोई गलत आंसर बता ही नहीं रहा, ऐसे तो मत करो। ऑप्शन ए 0.01% गलत जवाब लग रहा है। बी 0.05, याद करो वो दिन, जो भी दोस्त 0.01 बता रहे हैं तो वो तो वैसे भी नहीं है। सी बताते तो फिर भी चलो ऐसा लगता कि 10% कहना चाह रहे हैं। राहुल जी बहुत बहुत बधाई हो आपको AAE exam clear करने के लिए। ट्वेल्थ का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, जो अब आपको दिखाई दे रहा है, अब तो आपकी अब बी बता रहे हैं 5%। स्टेटमेंट में आपको बताया गया रैपिड हार्डनिंग सीमेंट के बारे में।
आरएचसी के बारे में। जनरली जो क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में। तो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट ओपीसी के लिए अगर हम बात करें तो परसेंटेज ऑफ रेजिड्यू हमने 10% बोला था, आईएस सीव नंबर 9 हमने लिखा था, तो weight of residue should not exceed 10% of the original weight for OPC था। लेकिन अगर ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट की जगह आपको रैपिड हार्डनिंग सीमेंट दे दिया जाए तो 5% बोलना है, पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट बोल दिया जाए तो 5% बोलना है। ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के लिए अगर हमने स्पेसिफिक सरफेस एरिया की बात की थी तो हमने कहा था 2250 सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम, इससे मतलब ज्यादा ही होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। अगर हम बात करेंगे आरएचसी की, रैपिड हार्डनिंग सीमेंट की, तो 3250। तो आजकल इन पॉइंट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछने लग गए हैं क्योंकि ओपीसी वाला तो पुराना हो गया, तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जाते हैं। Next question, the diameter of Vicat plunger is 10 mm and its length varies from, तो इसकी लेंथ जो वेरी करती है, जो ये प्लंजर होता है आपके पास, इसकी लेंथ वेरी करती है 40 टू 50 mm के बीच में। और इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या पूछता है कि ये जो मोल्ड होता है ना, इस मोल्ड की हाइट कितनी होती है, तो इस मोल्ड की हाइट होती है 40 mm। नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसमें पूछता है वो ये पूछता है कि जो प्लंजर है उसको जब हम उस सीमेंट के अंदर इंसर्ट करवाते हैं तो कंसिस्टेंसी आप जब मेजर करते हैं इसकी, तो वो किस डेप्थ के ऊपर मेजर करते हैं, तो वो हम ये बताते हैं कि वो टॉप से अगर हम बात करें तो 33 से 35, बॉटम से अगर हम बात करें तो क्योंकि टोटल टोटल डेप्थ ही इसकी 40 है, तो टॉप से जब 33 टू 35 कह रहे हैं तो बॉटम से 5 टू 7 हो जाएगा। उतने पेनिट्रेशन के ऊपर हम स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछता है वो ये पूछता है कि ये यहां पर एनुलर कॉलर जो है उससे ये जो निडल है ये कितना प्रोजेक्ट करती है, तो ये प्रोजेक्ट कितना करती है, 0.5 mm। ये जो प्रोजेक्शन है इसका कितना है, 0.5 mm, कितना बाहर प्रोजेक्ट करती है। तो ये क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं आपसे। Next question, as a cheap alternative the fineness of cement is tested by using, तो बच्चा बच्चा जानता है कि फाइननेस ऑफ सीमेंट को अगर आपको चीप ऑल्टरनेटिव, मतलब या तो ये है कि आप ब्लेन्स एयर परमिएबिलिटी एयर जो एपरेटस है वो यूज करें जिसके अंदर स्पेसिफिक सरफेस एरिया के अकॉर्डिंग हम बताते हैं, या फिर आप क्या यूज करें, आईएस सीव नंबर 9 जो कि 90 माइक्रोन की होती है वो आप यूज कर सकते हैं। ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के लिए जो रेजिड्यू मिले सीविंग करने के बाद सीव के ऊपर जो रेजिड्यू मिले वो 10% से ज्यादा ना हो। रैपिड हार्डनिंग और पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट के लिए 5% से ज्यादा ये वैल्यू ना हो। तो फर्स्ट मेथड तो सीव टेस्ट था, दूसरा मेथड जो था वो एयर परमिएबिलिटी टेस्ट था जिसके बारे में अभी वैल्यूज हमने प्रीवियस क्वेश्चन में भी डिस्कस की। Fly ash bricks are used in construction as alternative to burnt clay bricks. Fly ash bricks are lighter in weight and are stronger than burnt clay bricks.
दोनों के दोनों कथन सत्य हैं और दूसरे वाला जो स्टेटमेंट है वो फर्स्ट का एक्सप्लेनेशन भी है, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन दोस्तों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया वो सेशन को लाइक कर सकते हैं। As per IS 3102 1965, for first class bricks, the percentage of water absorption after 24 hours of immersion in cold water shall not exceed 20%. तो 20, 22, 25% हमने याद किया था। Next question, brick masonry in mud mortar is weak in strength. Brick masonry को यानी कि ब्रिक को अगर आप यूज करेंगे और मोर्टार कौन सा यूज करेंगे, मड यूज करेंगे अगर आप, तो मड को यूज कर रहे हैं ज्वाइन करने के लिए तो वीक इन स्ट्रेंथ होगी। Cement mortar enhances the strength of bricks relative to mud mortar. तो क्या ये सेकंड स्टेटमेंट सही है या नहीं है? क्या ये सेकंड स्टेटमेंट सही है या नहीं है? देखो फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करें तो ब्रिक मैसनरी मड मोर्टार जो होती है वीक इन स्ट्रेंथ होती है, सही बात है, because cement mortar enhances the strength of, तो फर्स्ट को एक्सप्लेन तो नहीं कर रहा है, एक्सप्लेनेशन तो नहीं मिल रही है। अब दोबारा इसको देखिए, cement mortar enhances the strength of bricks relative to mud mortar. तो यहां पर एक छोटा सा वर्ड और अगर हम ऐड कर दें जिसे हम क्या बोलते हैं, ब्रिक मैसनरी, तो ये स्टेटमेंट कंप्लीट सा लगेगा कि सीमेंट मोर्टार जो है वो स्ट्रेंथ ऑफ ब्रिक मैसनरी को इंप्रूव कर देगा, एनहेंस कर देगा, अच्छा कर देगा। जैसे आप ऐप डाउनलोड करते हैं, कोई ऐप आज ही लॉन्च हुई है, जैसे व्हाट्सएप आज से कई साल पहले अगर लॉन्च हुआ तो उस टाइम में आपने देखा होगा, तो उससे अब तक बहुत सारे एनहेंसमेंट्स आ गए उसमें और अच्छे इंप्रूवमेंट जो है वो आ गए। तो इसी तरीके से अगर हम बात करें सीमेंट मोर्टार जो है वो ब्रिक मैसनरी की स्ट्रेंथ को एनहेंस कर देता है। ठीक है, तो दोनों बातें सही है लेकिन एक्सप्लेनेशन जो है वो नहीं मिल रही है, बी होगा। Next question, which of the following effect or ingredient changes the color of brick from red to yellow, increases volume and causes cracks and disintegration?
दोस्त कौन बता रहा है आपको ये टीसीएस पैटर्न? टीसीएस क्या करेगा? टीसीएस प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर सकता है कि हाँ किस बेसिस के ऊपर जो भी आईटी कंपनीज है वो आपको वो प्रोडक्ट प्रोवाइड करेंगी which helps you to conduct examination. Exam जो सेट होगा, एग्जाम का जो पैटर्न होगा वो तो civil engineering के जो एग्जामिनर हैं वही बताएंगे। गलत जवाब आप बता रहे हैं ऑप्शन ए जो कि गलत जवाब है। यहां पे बात की जा रही है किसकी, लाइम स्लेकिंग की बात की जा रही है। तो लाइम स्लेकिंग के कारण क्या हो जाता है, अगर लाइम प्रेजेंट है तो वाटर ऐड होगा तो उसकी स्लेकिंग होगी, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिलेगा जिसकी वॉल्यूम इंक्रीज होगा। वॉल्यूम इंक्रीज टेंडेंसी के कारण वो डिसइंटीग्रेट करवा देगा, पार्टिकल्स को अलग अलग करवा देगा और तब ब्रिक का कलर जो है वो रेड से येलो भी कन्वर्ट हो जाएगा। आयरन पायराइट्स की अगर हम बात करें तो आयरन पायराइट भी क्रिस्टलाइजेशन और डिसइंटीग्रेशन करवाता है यहां पर। क्यों? क्योंकि जब बर्निंग होती है ब्रिक की तो उस वक्त जो पायराइट्स, आयरन के पायराइट्स प्रेजेंट होते हैं वो उनका क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है और उनके ऑक्सीडेशन के कारण वो डिसइंटीग्रेशन होगा या फिर यहां पर आप कह सकते हैं कि ब्रिक जो है वो टुकड़ों में बंट जाएगी। Next question, unsoiling, digging and weathering of clay are a part of. Unsoil करना, डिगिंग करना, वेदरिंग करना, ये किसका है? ब्रिक को मोल्ड कर रहे हैं, ड्राई कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर बर्निंग ऑफ क्ले है। तो ये सब किसके पार्ट हैं? प्रिपरेशन ऑफ क्ले के हैं, जिसके अंदर हम पहले टॉप लेयर जो सॉइल की होती है जिसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर होता है उसको हटा देते हैं, इंप्योरिटीज होती हैं हटा देते हैं, फिर डिग करते हैं, फिर उसके बाद नीचे से क्ले सॉइल लेके आए उसको क्लीन किया, फिर उसको वेदरिंग के लिए छोड़ दिया कुछ हफ्तों तक, फिर उसके बाद उसको ब्लेंड किया, जो इंग्रेडिएंट्स उसमें मिक्स करने हैं वो मिक्स कर दिए, फिर टेम्परिंग की, टेम्परिंग से उसके अंदर sufficient amount of hardness introduce करी है हमने, फिर उसके बाद मतलब टेम्परिंग जो है वो पग मिल में कर दी, फिर उसके बाद उसकी मोल्डिंग की तरफ जाएंगे हम। तो प्रिपरेशन ऑफ क्ले जो है वो करेक्ट आंसर होगा। Next question, at what temperature burning of the bricks is carried out at which silica and lime fuse with each other thereby imparting strength to the brick. तो किस टेम्परेचर के ऊपर? तो लगभग लगभग आप ये कह सकते हैं कि 1100 डिग्री के आसपास, 1100 डिग्री के आसपास हम बर्न करते हैं। Next question, consider the following statement. Statements को कंसीडर करिए, कौन सा कथन सत्य है वो आपको बताना है।
देखिए पहला स्टेटमेंट कह रहा है strength of brick masonry is influenced by the type of mortar. Mud mortar use करेंगे तो पूरी ओवरऑल मेसनरी की स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। अगर brick plus cement mortar use किया है तो उसकी स्ट्रेंथ ओवरऑल बढ़ जाएगी। तो पहला स्टेटमेंट तो सही है। Brick masonry with lime mortar achieves full strength earlier than cement mortar masonry. नहीं, अगर आप लाइम ऐड कर देते हैं तो लाइम जो है वो सेट होने में टाइम लगाता है, तो वो स्ट्रेंथ जल्दी अटेन नहीं करेगा। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है। Mortar strength decides the strength of masonry. Obvious सी बात है कि अगर मोर्टार की बात की जाएगी तो मोर्टार जो है वो स्ट्रेंथ को इन्फ्लुएंस करेगा। ब्रिक की स्ट्रेंथ चाहे कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, लेकिन ब्रिक्स को ज्वाइन करवाने का काम तो मोर्टार ही करेगा। तो इनमें से थर्ड स्टेटमेंट जो है ये भी सही हो गया। तो फर्स्ट और थर्ड सही है, आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी जो आप बता रहे हैं। सेकंड गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मैच करना है, जल्दी से मैच करिए और उत्तर बताएं। आग लगा दो। पहले वाईफाई स्टडी में बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड और बहुत ही ज़्यादा आप ये कह लीजिए कि जेंटलमैन टाइप के जो सर थे वो थे हनुमान सर। मतलब टीचिंग में नहीं थे वो, नॉन टीचिंग मैनेजमेंट के अंदर। उनका फेवरेट डायलॉग था आग लगा दो गाइस। मतलब जब भी ऐसा कुछ होता था कि रॉक कर दो वैसे ही, तो वो यही बोलते थे आग लगा दो गाइस। देखिए match list one with list two. देखिए सबसे पहले अगर एल्यूमिना की बात करें तो एल्यूमिना इंपार्ट्स प्लास्टिसिटी, तो ए का हो जाएगा टू, ए का टू हो गया। सिलिका की बात करें तो सिलिका जो है वो क्या करता है, अगर ब्रिक की बात कर रहे हैं तो S for silica, S for shape हमने कहा था, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहां पर, सिलिका की बात करेंगे तो प्रिजर्व्स द फॉर्म या फिर shape of the brick at high temperature and prevents shrinkage. Then अगर हम बात करते हैं सी मैग्नीशिया, तो मैग्नीशिया जो है वो कलर इंपार्ट करता है। लाइमस्टोन की अगर हम बात करें तो लाइमस्टोन क्या करेगा, limestone reacts with silica during the burning and causes particles to unite, join करवाने का काम करेगा, बाइंडिंग का काम करेगा।
Next, for checking the length of bricks as per Indian standards, how many bricks are to be taken? कितनी ब्रिक्स जो है वो हम यूज करते हैं। मतलब अगर आपको बोला जाए कि आप चेक करिए कोई लॉट ऑफ ब्रिक आया है आपके पास और उस लॉट के अंदर कितने जो ब्रिक की डायमेंशन है वो सही है या नहीं है, तो ऐसे थोड़ी ना करेंगे कि सिर्फ एक ब्रिक उठा ली उसमें से और एक, एक ब्रिक को मेजर करके देख लिया कि 19 बाय 9 बाय 9 सेंटीमीटर की है या नहीं, ऐसा नहीं करेंगे। तो कितनी ब्रिक्स जो है वो हम यूज करते हैं टेस्ट करने के लिए? 20 ब्रिक्स जो है वो हम यूज करेंगे और 20 ब्रिक्स को लेंथ के अलोंग ऐसे रखेंगे, विड्थ के अलोंग रखेंगे, हाइट के अलोंग रखेंगे, तब उनको मेजर करेंगे हम। तो जब लेंथ के अलोंग अगर हम रखते हैं तो एक ब्रिक जो है वो कितनी होती है, 19 सेंटीमीटर की होती है, और अगर 19 सेंटीमीटर को आप 190 mm की फॉर्म में लिख देंगे तो मल्टीप्लाइड बाय 20 ब्रिक्स आपने लिखी है, तो आपके पास ये वैल्यू जो है वो कितनी होनी चाहिए, 3800 आनी चाहिए। ये वैल्यू जो है वो कितनी आनी चाहिए, 3800। लेकिन वो ओवरऑल लेंथ 20 ब्रिक की जो है वो 3800 प्लस 80 भी हो सकती है, 3800 माइनस 80 भी हो सकती है। मतलब नेक्स्ट टाइप का जो क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछ सकता है वो आपसे पूछ सकता है कि ब्रिक्स का जो टॉलरेंस होगा लेंथ के अंदर फॉर एवरी 20 ब्रिक्स, तो वो कितना होता है, लेंथ के अंदर 80 mm, विड्थ के अंदर 40 और हाइट में भी 40 कंसीडर करते हैं। क्लियर? तो अगर 20 ब्रिक को ऐसे विड्थ के अलोंग रखेंगे तो हर एक की विड्थ 90 mm हो जाएगी, तो 90 इंटू 20 करके देख लीजिए आप, तो आपके पास ये वैल्यू जो है वो 1800 आनी चाहिए। लेकिन ओवरऑल लेंथ में 40 का टॉलरेंस चल सकता है, 40 mm ज्यादा या 40 कम। तो 80 40 40 आप याद रख लीजिएगा। Next, more uniformly burnt bricks are obtained from a down draught kiln. अब आप ऐसे समझिए, किल्न मतलब एक तरीके की कोई भट्टी है जिसके अंदर ब्रिक्स जो है उनको हम बर्न कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं। तो पहले हीट करते हैं फिर उसके बाद बर्न करते हैं। तो अगर यहां पे आपके पास ये ब्रिक्स हैं और अगर आप जो भी यहां पर बर्न करने के कारण गैसेस रिलीज हुई हैं, तो इन गैसेस को अगर आप यहां से एस्केप ना होने दें, आप कहेंगे यहां से एस्केप नहीं होने देते हैं, इन गैसेस को क्या करेंगे, इस चैम्बर से यहीं लाके यहां से बाहर एग्जिट करवाएंगे, ताकि क्योंकि गैसेस जो हैं वो गर्म होती हैं, गर्म होने के कारण राइज करेंगी, राइज करेंगी तो यहीं पर रहेंगी, ज्यादा टाइम वो यहां पे अगर रहेंगी तो इनका कंट्रीब्यूशन इस हीट में और बढ़ जाएगा, तो फ्यूल की एफिशिएंसी हमारी बढ़ जाएगी, यहां से हमारी एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। तो पहली बात सही है या नहीं है इसके अंदर? फर्स्ट स्टेटमेंट तो सही है। Second, the bricks are laid in circular form in this kiln, ये भी ठीक है।
नेक्स्ट, एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। The minimum compressive strength of first class bricks should be, अगर मिनिमम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की बात करें तो फर्स्ट क्लास जो है उसकी 10.5 मेगापास्कल होनी चाहिए, सेकंड की बात करें तो 7 और थर्ड की अगर हम बात करें तो 5, और अगर कॉमन बिल्डिंग ब्रिक्स की बात करें तो 3.5। वाटर एब्जॉर्प्शन की अगर हम बात करें तो 20, 22, 23 या 25 ऐसे आप लिख सकते हैं। जनरली हम 20, 22, 25 की फॉर्म में याद रखते हैं। Strength based classification of brick is based on the basis of, अब ये ईएससी का एक क्वेश्चन है लेकिन, लेकिन क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा पुराना है, तो जो कोड हम अब रेफर करते हैं कॉमन बर्न्ट ब्रिक के लिए या उनकी स्ट्रेंथ क्लासिफिकेशन के लिए, वो कौन सा कोड यूज करते हैं? 1077। कौन सा कोड यूज करते हैं? 1077। 3102 पुराना हो गया, 1077 यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एसएससी के अंदर आया था, लेकिन ऐसे क्वेश्चन जो हैं ऐसा नहीं है कि कोई मुश्किल होते हैं, बस डेटा दे देते हैं आपको और उस डेटा में से आपको बस थोड़ा सा पहचानना होता है कि हाँ कौन सा मैच कर रहा है, कौन सा मैच नहीं कर रहा है। या यूँ कह लीजिए कि अगर आपको ब्रिक्स खरीदनी थी कहीं से, आपको अपना घर बनवाना था या कोई प्रोजेक्ट के लिए आपको ब्रिक्स खरीदनी थी, तो आपने क्या किया, 5 जगह गए आप, अलग अलग 5 वेंडर्स जो है उनसे आपने कॉन्टेक्ट किया और उनकी ब्रिक्स जो है उनके सैंपल मंगवा लिए, जो जनरली करते भी हैं हम, अगर कोई भी कंस्ट्रक्शन होता है तो पहले सैंपल मंगवाते हैं। सैंपल मंगवा के आपने उसके ऊपर टेस्ट कर लिए। आपने टेस्ट करने के बाद देखा कि इनका वाटर एब्जॉर्प्शन वैल्यूज ये आई, एवरेज स्ट्रेंथ जो है इनकी ये आई। अब आपको ये बोलेगा कि इनमें से कौन सी को सेलेक्ट किया जाए, तो आप कहेंगे कि अपनी रिक्वायरमेंट क्या है, टेस्ट तो करके वैल्यूज बता दी हमने, हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, तो आप क्या क्वालिटी चाहते हैं। तो रिक्वायरमेंट ये बताई गई कि sample of burnt clay bricks from 5 different agencies, A one से ए फाइव पाँच एजेंसीज हैं, इनसे ब्रिक्स मंगवाई गई और उनका टेस्ट किया गया और रिजल्ट ये दिए गए हैं यहाँ। The criteria to be adopted correspond to the usage of bricks of class 15 and above as per IS 1055. 15 and above को ही आप यूज करेंगे, उससे कम स्ट्रेंथ वाली आप नहीं यूज करेंगे। Which samples are recommended for wall construction? तो 15 एंड अबव वाली को ही यूज करेंगे। तो आप स्ट्रेंथ देख लीजिए कि कौन सी 15 एंड अबव में लाई कर रही है, कौन सी 15 एंड अबव में लाई कर रही है, बस आपको ये ऑब्जर्व करना है, एक बार आप ध्यान से देख लीजिए।
देखिए अगर हम बात करें स्ट्रेंथ की तो यहां पर 15,000 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर से ज्यादा होनी चाहिए, तो वो किसकी ज्यादा है? इसकी ज्यादा है, इसकी ज्यादा है, इसकी नहीं है, इसकी ज्यादा है, इसकी नहीं है। अब अगर वाटर एब्जॉर्प्शन की बात करें तो वाटर एब्जॉर्प्शन के अंदर हम चाहेंगे कि 20% से ज्यादा ना हो, 20% भी ना हो या उससे कम कम ही हो वाटर एब्जॉर्प्शन। तो वाटर एब्जॉर्प्शन के बेसिस पे कौन कौन सी रिजेक्ट हो जाएंगी? अगर हम ये कहें कि 20 से भी कम हो, इसको फिर भी अगर मान लीजिए एकदम क्रिटिकल वैल्यू पे भी देखें तो इसको देखते हैं, कंसीडर करते हैं ऑप्शंस में है या नहीं है। 12 वाले को तो नहीं कंसीडर करेंगे, सॉरी वाटर एब्जॉर्प्शन 24 वाले को नहीं कंसीडर करेंगे, 12 वाले को फिर भी कर सकते हैं। 10 वाला जो है 10 वाले को भी फिर भी कर सकते हैं, और 14 वाला जो है इसको किया जा सकता है। अब on the basis of A5 जो है ये किसके बेसिस पे रिजेक्ट हो गया कि स्ट्रेंथ जो है वो इसकी कम नहीं है, वाटर एब्जॉर्प्शन तो कम है इसका, लेकिन स्ट्रेंथ इसकी ज्यादा नहीं है, मतलब स्ट्रेंथ हमें ज्यादा चाहिए थी, कम से कम 15,000 क्लास 15 के अकॉर्डिंग 15,000 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर हमें चाहिए थी। अब इसमें A4 जो है वो वाटर एब्जॉर्प्शन में भी पास हो गया, इसमें स्ट्रेंथ में भी पास हो गया, तो ठीक है। A3 जो है वो किसमें रिजेक्ट हो गया, ना तो उसकी स्ट्रेंथ इतनी ना उसका वाटर एब्जॉर्प्शन जो है वो कम, तो स्ट्रेंथ जो है वो इसकी कम हो गई, वाटर एब्जॉर्प्शन ज्यादा, इसलिए इसको रिजेक्ट कर देंगे। A2 की बात करेंगे तो वाटर एब्जॉर्प्शन क्राइटेरिया पर भी खरा है ये और स्ट्रेंथ पर भी है, तो A2 use कर सकते हैं, A4 use कर सकते हैं हम, A4 and A2। A1 की अगर हम बात करें तो A1, 4 और 2 ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं, तो इसलिए हमें इसे छोड़ना पड़ेगा, ये ये मानना पड़ेगा कि 20% से भी कम वाटर एब्जॉर्प्शन इसका होना चाहिए था, तो इसलिए हम ऑप्शन ए चूज कर लेंगे, इसलिए हम ऑप्शन ए चूज कर लेंगे। नेक्स्ट, अब brick masonry could fail due to, brick masonry जो है वो किसके कारण फेल हो सकती है? ब्रिक मैसनरी अगर बॉन्डिंग प्रॉपर नहीं है ब्रिक्स की तो उसके कारण भी वो ब्रिक मैसनरी फेल हो जाएगी। चाहे ब्रिक अच्छी थी, चाहे मोर्टार अच्छा था, लेकिन जॉइंट्स ही प्रॉपर आपने नहीं सेट किया। आप मान लीजिए कि इमेजिन करके देखिए, एक ब्रिक ऐसे, फिर दूसरी इसके ऊपर ऐसे, तीसरी इसके ऊपर ऐसे, चौथी इसके ऊपर ऐसे, एंड सो ऑन। तो अगर ऐसे आपने कोई दीवार बनाई है तो चाहे मोर्टार कितना ही स्ट्रांग यूज कर लीजिए, यहां पर बीच में आपने ये वर्टिकल प्लेन दे दिया जिसके कारण इसके अलोंग फेलियर आ ही सकता है, तो आपने प्रॉपरली बॉन्डिंग नहीं करवाई, तो rupture along a vertical joint, इस वर्टिकल जॉइंट के अलोंग फेलियर आ सकता है पूरा। Shearing along along a horizontal plane, अब हॉरिजॉन्टल प्लेन के अंदर भी पूरी की पूरी दीवार ऐसे होता है ना कई बार कि इतनी दीवार थी उसमें से ये पूरे की ऐसे इतने वाला पोर्शन पूरा ही गिर गया, तो बॉन्डिंग प्रॉपर नहीं थी एक लेयर से दूसरी लेयर के बीच में, तो शेयरिंग हो गई उसकी। क्रशिंग ड्यू टू ओवरलोडिंग, कि आपने दीवार बनाई उस दीवार के ऊपर ही, जैसे अगर घर बना रहा है कोई इंसान, अब एक हद तक तो चल सकता है कि आपकी वॉल्स जो हैं, दीवारें जो हैं, वही लोड को बियर कर लें, मतलब लोड बियरिंग वॉल्स आप बना लें। लेकिन अगर आपका स्ट्रक्चर बहुत बल्कि होने वाला है, बहुत बड़ा स्ट्रक्चर होने वाला है और आप कोई कॉलम्स बीम्स इनके अरेंजमेंट नहीं कर रहे हैं अगर आप, तो उस केस में लोड जो है, कॉलम्स अगर आपने नहीं बनाए तो उस केस में आपकी वॉल्स जो हैं उनकी जो ब्रिक्स हैं वो टूट जाएंगे, वो क्रश हो जाएंगे। Next, due to attack of dry rot the timber, dry rot की वजह से टिम्बर जो है वो क्या हो जाता है, पाउडर्ड फॉर्म में हो जाता है। ठीक है, ड्राई रॉट क्या होता है, जो आपने प्यार से अपने दोस्त का नाम रखा होता है। तो ड्राई रॉट जो है उसके कारण लैक ऑफ वेंटिलेशन की वजह से होता है ये। ठीक है, next question, which of the following represents the moisture content in a properly seasoned timber? नहीं, ड्राई रॉट का मतलब होता है दीमक। Which of the following represents moisture content? अगर आपने अच्छे से सीजनिंग की है तो 10 से 12%, एयर ड्राइंग के अंदर ये 15% तक अचीव हो जाता है। Next question, the manufacturing of plywoods veneer, veneer मतलब बहुत ही पतली पतली लेयर होती है वुड की, उनको हम कैसे रखते हैं कि एक के अगर ग्रेन्स इस अलोंग अलाइंड हैं तो दूसरी लेयर जो हम रखेंगे इसके ऊपर उसके ग्रेन्स ऐसे अलाइंड होंगे। So for the manufacturing of plywood veneers are placed at right angles, ताकि दोनों डायरेक्शन के अंदर उसकी स्ट्रेंथ जो है वो हमें अच्छी मिल पाए। फिर इसके अंदर हमने पढ़ा था दोस्तों फेसेस क्या होते हैं, कोर क्या होते हैं, क्रॉस बॉन्ड्स क्या होते हैं। The solution of salts from the soil absorbed by the trees which becomes a viscous solution, sticky solution बन जाता है उसका। Due to loss of moisture and action of carbon dioxide is known as. कुल मिला के ये कहानी किसकी दे रखी है, सैप की वैल्यू दे रखी है आपको।
कोड में जो वाटर एब्जॉर्प्शन वैल्यूज दे रखी हैं फिर उसमें अलग-अलग तरीके से उसको डिफाइन भी कर रखा है, कौन-कौन सी टाइप्स ऑफ ब्रिक्स। अगर आपको याद हो तो हमने शुरू में बिल्डिंग में, अ, जब एस्टिमेशन कॉस्टिंग एक बार पढ़ा था डिटेल में, तो उस वक्त हमने बात की थी स्टार्टिंग में अलग-अलग टाइप ऑफ बिल्डिंग्स की बात की, उन बिल्डिंग्स के अंदर कैसी कैसी ब्रिक्स की रिक्वायरमेंट है। हाँ, न्यूट्रिएंट ऑफ ट्री कह सकते हैं आप सैप को। The reason behind the low expansion and shrinkage of plywood, plywood जो है उसका एक्सपेंशन और श्रिंकेज कम क्यों होता है? ये इसलिए होता है क्योंकि उसके अंदर जो प्लाईज होती हैं या फिर जो लेयर्स रखी हुई होती हैं वो एक दूसरे के राइट एंगल के ऊपर होती हैं, तो दोनों डायरेक्शन में स्ट्रेंथ जो है वो हमें अच्छी मिल जाती है। Next question, what is the grade of timber as per timber grading I S 6543? Modulus of elasticity अगर आपको 12.5 किलो न्यूटन पर एम एम स्क्वायर दे रखा है तो इनको जरूर देख लीजिएगा, आजकल इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत आते हैं। पुराने टाइम में बस वही एनुलर रिंग्स क्या होती हैं, एज ऑफ ट्री किससे बताते हैं, या फिर जो लेयर्स हैं सबसे सेंटर में मोस्ट में कौन सा होता है, सबसे आउटर मोस्ट में क्या होता है, अगर बार्क जो ट्री की है वो खराब हो जाए तो क्या हो जाएगा। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो हैं ये तो चलो ठीक है जेनरिक से क्वेश्चन हो गए, लेकिन ये वो क्वेश्चन हैं जो अब पूछे जाते हैं इन सालों में। तो अगर मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी जो है वो 12.5 से ज्यादा है तो ग्रुप ए का टिम्बर बोलेंगे उसे, अगर 9.8 से 12.5 के बीच में है तो ग्रुप बी, और 5.6 से 9.8 है तो group C. Next question, granite जो है वो मेटामॉर्फिज्म के कारण कन्वर्ट हो जाता है किसमें? ग्निस में कन्वर्ट हो जाता है। Which of the following stone has maximum percentage of water absorption by volume? सबसे ज्यादा वाटर एब्जॉर्प्शन की अगर हम बात करें तो वाटर एब्जॉर्प्शन आपको देखने को मिलता है सैंडस्टोन के अंदर, लाइमस्टोन के अंदर और जो शेल है इनके अंदर। तो as per the given option उनमें से शेल है। सबसे कम वाटर एब्जॉर्प्शन की अगर हम बात करें तो कम वाले आपके पास हैं ग्रेनाइट, देन ग्निस और स्लेट, जिसे डैम प्रूफिंग की ज-, अ, अ, के लिए भी यूज करते हैं। Next question, hardness of the rock can be tested in situ by using. Hardness of rock जो हम बताते हैं वो हम किसकी मदद से बताते हैं? इनमें से जो भी आपको ऑप्शंस दे रखे हैं, Smith test, Schmidt hammer test, acid test, crystallization test. तो स्मिथ एसिड टेस्ट और क्रिस्टलाइजेशन टेस्ट ये तो इसके ड्यूरेबिलिटी के टेस्ट है ना, तो बचा कौन सा हमारे पास? Schmidt hammer test. अरे दोस्त फिर से स्मिथ टेस्ट बता दिया, अब ये नाम अंग्रेज वाला है लेकिन स्मिथ टेस्ट में है क्या? कुछ नहीं है। आधा ग्लास पानी का लो, उसके अंदर एक स्टोन का पीस ला के उसमें डाल दो। अब अगर वहां पर वो मडी हो जाए, पानी गंदा हो जाए अगर उससे, तो आप बोल देंगे कि ये अच्छी क्वालिटी का नहीं है। अब ये किसी अंग्रेज ने कर दिया तो नाम लिख दिया स्मिथ टेस्ट।
यहीं पे कोई सोनू मोनू टिंकू उसको कर देता और अपना नाम लिख देता, कागज में लिख देता उसको, तो वो उसके नाम हो जाता। ठीक है, ये किसका टेस्ट था? ड्यूरेबिलिटी के थे कि वो स्टोन ड्यूरेबल है या नहीं है, ओवर द टाइम खराब होगा या नहीं होगा। Next, in paint the pigment is responsible for, इसीलिए बोला जाता है, इसीलिए बोला जाता है कि <clears throat> सौ जनों का बहस करना और एक जने का लिख लेना बराबर ही बात है। आप जैसे कोई भी जनरल डीलिंग करते होंगे ना, मान लीजिए कुछ खरीद रहे हैं, कुछ बेच रहे हैं, चाहे प्रॉपर्टी की बात हो जाए तो प्रॉपर्टी के केस में तो चलो पूरा पेपर वर्क होता ही है, तो वैसे ही जो भी लिखित में जो काम होता है, चाहे हिसाब किताब की बात कर लीजिए, किसी की भी बात कर लीजिए, जो चीजें रिटर्न में होती है ना उनकी वैल्यू ही होती है, बाकी वर्बल जो चीजें होती है उनकी कोई वैल्यू नहीं होती। आप बैंक में जाते हैं, कोई काम बोलते हैं तो बैंक वाले जो भी एम्प्लॉय होते हैं वो अगर आपको जवाब दे देते हैं कि सर ये ऐसा हो नहीं सकता, तो आप क्या बोलते हैं, ये लिख के दे दो या ये मेल पे लिख के दो, एक लिख के बताओ एक बार आप, फिर हम पूछेंगे कि होगा या नहीं ये काम। तो रिटर्न जो चीज़ें होती हैं उनकी बहुत वैल्यू होती है। जो भी आप काम करते हैं उनका डॉक्यूमेंटेशन जितना होगा आपके पास वो अच्छा होगा, चाहे आप कोई भी कहीं पे भी जाएं, गवर्नमेंट सेक्टर में जाएं, प्राइवेट सेक्टर में जाएं, चीज़ें जब तक डॉक्यूमेंटेड नहीं होगी तब तक। बहुत सारे ऐसे साइंटिस्ट भी तो होते हैं कि जो सेम टाइम पर काम कर रहे होते हैं किसी पर्टिकुलर रिसर्च पे, लेकिन किसी का काम डॉक्यूमेंटेड होता है, पेटेंट करवा लेते हैं, वो कोई नहीं करवाता है, तो जो नहीं करवाता है वो भूल जाते हैं लोग उसे। In paints the pigment is responsible for colour. Resins are, resins क्या होते हैं? स्टिकी सब्सटेंसेस होते हैं जो कि वाटर के अंदर सॉल्युबल नहीं होते, स्पिरिट में होते हैं, वार्निशेस के अंदर इस्तेमाल होते हैं। Next, putty is made up of, तो पुट्टी के अंदर क्या होता है? चॉक होता है और ऑयल होता है, linseed oil plus chalk. Next question, next question, which one of the following is used as a carrier in paint? Carrier, vehicle, binder, कौन होता है इनमें से?
लिनसीड ऑयल जो है वो एक कैरियर का एग्जांपल है। Adding extender in paint increases its, extenders add करने के कारण क्या हो जाता है, उसका पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन जो है वो बढ़ जाता है, जो कि क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ पिगमेंट कितना है अपॉन नॉन वॉलेटाइल, जो डायरेक्ट, अ, गैसियस फॉर्म में नहीं कन्वर्ट होते हैं। तो total volume of non volatile constituents of the paint, तो कोई चीज कितनी ग्लॉसी होगी या नहीं होगी, कोई पेंट जो है वो कितना ग्लॉसी होगा या नहीं होगा, वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, उसके पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन के ऊपर। तो अगर वो 50 टू 75 है तो फ्लैट होगा। फिर जैसे जैसे पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन की वैल्यू कम होगी, यानी कि 35 से 45 हुआ तो सेमी ग्लॉस, फिर उसके बाद 25 से 35 तो ग्लॉस हो जाएगा। तो ऐसा पेंट जो कि आपको एकदम ऐसे शाइन मारता हुआ नजर आ रहा है, तो ग्लॉस है जिसके अंदर, तो ग्लॉसी जो पेंट होगा उसका पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन कम होगा। और जितना ही आप मैट टाइप में चले जाएँगे या फिर आप ये कह लीजिए कि उसका ग्लॉस कम हो जाएगा, तो उसका पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन उतना ही बढ़ जाएगा। Next, which of the following is added at a as a vehicle in paints? Vehicle की तरह लिनसीड ऑयल ऑलरेडी बात कर चुके। नेक्स्ट है टंग ऑयल, जो कि हम क्वालिटी वाले पेंट्स के अंदर इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर आपको याद है या ऐसे ही ऐसे ही चल रहा है दोस्त? What is the full form of PVCN, pigment volume concentration? अच्छा, आंसर तो यही पूछा है। What is the full form of PVCN? PVCN का फुल फॉर्म हो जाएगा pigment volume concentration number. Next question, concrete attains major part of its strength in. Concrete जो है वो शुरुआती एक हफ्ते के अंदर अपनी स्ट्रेंथ का जो मेजर पार्ट है वो अटेन कर लेता है। परमानेंट डिफॉर्मेशन ऑफ कंक्रीट जो होता है स्टेडी लोड के कारण क्या बोलते हैं उसे, क्रीप बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंक्रीट क्यूब्स को प्रिपेयर करते हैं हम, टेस्ट करते हैं किस कोड के अंतर्गत, तो I S 516 जो होता है उसके अंडर हम इसे करते हैं। Next question, Poisson's ratio cement concrete का जो है वो लगभग 0.15 हम कंसीडर करके चलते हैं। Next question, as per I S 13311 ultrasonic test जो है उसके अंदर गुड क्वालिटी कब बोलेंगे, गुड क्वालिटी ऑफ कंक्रीट कब कहेंगे?
Good quality of concrete 4 to 5 kilometre per second या 4000 से 5000 अगर स्पीड आएगी आपके पास अल्ट्रासोनिक पल्स की तो आप उसे गुड क्वालिटी बोलेंगे। 5000 से ऊपर है तो एक्सीलेंट। क्वेश्चनेबल हो जाएगा 3 से 4 किलोमीटर पर सेकंड के केस में, पुअर बोलेंगे 2 से 3 किलोमीटर में, और 2 किलोमीटर से कम में बहुत ही खराब। नेक्स्ट इनकरेक्ट स्टेटमेंट इनमें से कौन सा है? इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? जिन दोस्तों ने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है वो इस सेशन को लाइक कर दीजिए, और जिन दोस्तों ने लाइक वाइक तो चलो छोड़ो ये सब, इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिन दोस्तों ने अभी तक वो वाला सेशन नहीं देखा है ना, और most important session, most important questions of building material करके एक सेशन है, वो अगर आपने नहीं देखा है तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। उसके अंदर हर टॉपिक से स्पेसिफिक क्वेश्चन है और हर एक चीज़ जो है उसको हमने डिस्कस किया था। या लास्ट जो मैराथन सेशन हुई थी बिल्डिंग मटेरियल की वो रेफर कर लीजिएगा, तो उसके अंदर हर एक टॉपिक से रिलेटेड क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो सब हमने डिस्कस किया हुआ है। ऑप्शन डी हमारा अगर, अ, इनकरेक्ट आंसर है इनमें से, क्योंकि 37 डिग्री नहीं 27 डिग्री बोलते हैं हम, ठीक है। चलिए दोस्तों आज के लिए इस, अ, सब्जेक्ट से रिलेटेड इतने ही क्वेश्चन, इतने ही, अ, प्रैक्टिस सेशंस करेंगे हम। नेक्स्ट जो हमारा सब्जेक्ट होगा फ्लूइड मैकेनिक्स और स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल हमारे होने वाले हैं कल और परसों, तो जितने भी आपके दोस्त हैं उन्हें आप बता सकते हैं। लिंक डाल दीजिए, लिंक ठीक है दोस्त पोस्ट कर देंगे हम। थोड़ा सा आप भी कोशिश कर लीजिएगा कि आपको प्रीवियस जो वीडियोस हैं civil 101 पर वीडियोस में जाना है और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, मिल जाएंगे आपको। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच, मिलते हैं हमारे अगले सेशन में, और कल शाम को 8 बजे फिर से हमारा सेशन होगा जिसके अंदर हम पढ़ेंगे नेक्स्ट सब्जेक्ट हमारा फ्लूइड मैकेनिक्स और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चंस का लेवल फिर से वही बात कि जेई से थोड़ा सा ऊपर होगा, और जितने भी आपके अपकमिंग एग्जाम्स हैं जिनके अंदर लेवल थोड़ा सा अच्छा आने वाला है उन सभी के लिए वो हेल्पफुल होगा। चाहे आप JSSC je का पेपर 2 है उसकी बात कर लीजिए, चाहे आप कोई भी ए लेवल के एग्जाम्स जो हैं उनकी बात कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच और मिलते हैं अगले सेशन के अंदर। टाइमिंग 8 बजे शाम को। Okay, take care, bye bye.